Very very good morning students of class six कक्षा सिक्स के बच्चों को आज हम संस्कृत सुधा के पाठ नंबर ग्यारह का वीडियो बच्चों देंगे। आज हम आपको वीडियो में पाठ नंबर ग्यारह पढ़ाएँगे और हमेशा की तरह पहले पाठ की हिंदी बताएँगे, इसके बाद हम पाठ की एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। तो चलिए देखते हैं पाठ। स प्रयागात आगच्छत, वह प्रयाग से आता है। ठीक है, आगच्छत माने आना, आता है। एकादशा पाठ है, ग्यारहवां पाठ। तो देखिए हिंदी पहले पाठ की। वृक्षात फलम पतंत, वृक्ष से फल गिरता है, इसमें पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। वृक्षात फलम पतति, वृक्ष से फल गिरता है। वृक्षात पत्राणि च पतन्ति, वृक्ष से और आगे आ जाएगा, और वृक्ष से पत्ते गिरते हैं। वानराः वृक्षात वृक्षम गच्छन्ति, बंदर वृक्ष से वृक्ष पर जाते हैं, एक वृक्ष से दूसरे वृक्ष को जाते हैं। ते वृक्षात वृक्षम गच्छन्ति, वे सब वृक्ष से वृक्ष पर जाते हैं। आपने देखा है ना, एक पेड़ से दूसरे पेड़ पे कूदते रहते हैं, तो वही कहा है कि वे सब वृक्ष से वृक्ष पर जाते हैं, पेड़ से पेड़ पर कूदते हैं। रमेश कुतः पुस्तकम आनयति, रमेश कहाँ से पुस्तक लाता है। रमेश पुस्तकालयात् पुस्तकम आनयति, रमेश पुस्तकालय से, लाइब्रेरी जिसे आप कहते हैं, लाइब्रेरी से पुस्तक लाता है। <clears throat> फिर आप यहाँ आ जाइए बीच वाले में, सह अध्यापकात् पठति, वह अध्यापक से पढ़ता है। सह अध्यापकेभ्यः पठति, वह अध्यापकों से पढ़ता है। सह पुस्तकालयात् पुस्तकम नयति, वह पुस्तकालय से पुस्तक लाता है। जनका, जन वह पुस्तकालय से, पुस्तकालय से पुस्तक लाता है। जनका कार्यालयात् आगच्छति, पिता कार्यालयात् कार्यालय से, ऑफिस से आते हैं। अम्बा आपणात् आगच्छति, अम्बा बाजार से आती है। रमेश विद्यालयात् आगच्छति, रमेश विद्यालय से आता है। मातुलः प्रयागात् आगच्छति, मामा प्रयाग से आते हैं। सः कुत कुतः आगच्छति, वह कहाँ से आते हैं। किम सः लक्ष्मणपुरात् आगच्छति, क्या वह लक्ष्मणपुर से आते हैं। नहीं, सः कर्णपुरात् आगच्छति, वह कानपुर कर्णपुर से आते हैं। नहीं, वह कर्णपुर से आते हैं। फिर आप लास्ट पैराग्राफ पे आ जाइए।
स कुपात जलम आनयति, वह कुएँ से जल लाता है। स जलेन वृक्षान सिंचति, वह जल से वृक्षों को सींचता है। यदा फलानि पक्वानि भवन्ति, जब फल पक जाते हैं, तदा तानि वृक्षेभ्यः पतन्ति, तब उन्हें वृक्ष, तब वे वृक्ष से गिर जाते हैं। सह वनात् फलानि आपणं नयति, वह वन से फलों को बाजार में लाते हैं। वह वन से फलों को बाजार में लाते हैं। जना तानि आपणात् गृहं नयति, लोग उसको बाजार से घर लाते हैं। लोग उसको खरीद के आप फ्रूट्स लाते हैं ना, तो वही कह रहे हैं, लोग उसे बाजार से घर लाते हैं। नेक्स्ट पेज पे आइए। नेक्स्ट पेज पे आपका वही वर्ड मीनिंग है जो हमें लर्न करना है, जो हमें ऑलरेडी लर्न है, उन्हें ज़रूरत नहीं है लर्न करने की। फिर हमारा बच्चों अभ्यास आ जाता है। अभ्यास में उच्चारण करने का है जो हमें केवल प्रोनाउंस करके देखना है। विद्यालयात विद्यालयाभ्याम विद्यालयेभ्यः, बालकात बालकाभ्याम बालकेभ्यः। फिर है आपका बालिका या बालिकाभ्याम बालिकाभ्यः। तो ये आपका हो गया उच्चारण वाला। अभी इसमें और भी है उच्चारण के लिए, तो देखिए फलात फलाभ्याम फलेभ्यः, वृक्षात वृक्षाभ्याम वृक्षेभ्यः। अब आता है आपका क्वेश्चन नंबर टू, जिसमें हमें जो कोष्ठक में वर्ड्स दिए गए हैं, शब्द दिए गए हैं, इनके अनुसार हमें ये रिक्त स्थान भरने हैं। तो देखिए का में डैश फलान पतंती, तो डैश में आ जाएगा वृक्षात, क्या आएगा वृक्षात। ख में आएगा अध्यापकेभ्यः, स अध्यापकेभ्यः पठति। और फिर ग में आएगा सह पुस्तकालयात् पुस्तकम नयति, ये पुस्तकालय से पुस्तक लाता है, क्योंकि इसमें सब में पंचमी विभक्ति आई है, क्योंकि वहाँ से चीज़ अलग हो रही है, लाई जा रही है। देखिए फिर कह रहे हैं सह कूपात जलम आनयति, वह कुएँ से जल लाता है, कूप का पंचमी विभक्ति लगाया गया। फिर जनका कार्यालयात आगच्छत, पिता कार्यालय से, ऑफिस से आते हैं। अब बच्चों हम क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आ गए। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड में कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, अशुद्ध वाक्य दिए गए हैं जिनको हमें शुद्ध करना है। कहीं भी विभक्ति गलत लगी होगी और जो भी अशुद्धता होगी वो देखकर हमें सही करके सामने लिखना है। तो देखिए स कर्णपुणेन आगच्छति, यहाँ पे कर्णपुणेन में हमने अंडरलाइन किया है, अर्थात इस सेंटेंस में इसी शब्द में गलती है, तो इसी शब्द को करेक्ट करके हम पूरा सेंटेंस लिख देते हैं। स कर्णपुरात आगच्छति, वह कर्णपुर से आता है, पंचमी आ जाएगी।
ऐसे ही वृक्षम पत्राण पतंती, यहाँ वृक्षम द्वितीय विभक्ति दे दिया तो ये गलत है। यहाँ हमें पंचमी विभक्ति का प्रयोग करके वृक्षात पत्राण पतंती, अलग हो रहा है ना पत्र, पत्ता। फिर गा पे आते हैं, जनका कार्यालयन आगच्छति, यहाँ पे भी गलती है, हमें यहाँ पे पंचमी विभक्ति का प्रयोग करना है, जनका कार्यालयात आगच्छति। फिर है फोर्थ नंबर पे रमेश विद्यालयन आगच्छत, रमेश विद्यालय से आता है, रमेश विद्यालयात आगच्छत विद्यालय से आता है। इसमें इन्होंने तृतीय लगाया है जबकि पंचमी होना चाहिए, वहाँ से अलग हो रहे हैं। फलानि वृक्ष ही पतंती, यहाँ पे भी गलत लगा है, तृतीय लगी है वृक्ष ही में, हमें क्या लगाना है, पंचमी लगाना है, फलान वृक्षात पतंती। तो बच्चों ये आपका अशुद्ध वाक्य शुद्ध हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट पेज पर फोकस करेंगे। नेक्स्ट पेज पर देखिए क्या है। नेक्स्ट पेज पे पहला तो पिक्चर से मैच करने का है, जिसमें हम पिक्चर को देखकर ऑब्जर्व करेंगे, पहचानेंगे और मैच करेंगे। वृक्षात पत्राण पतंती, तो देखिए सबसे नीचे वाला जो पिक है इसमें वृक्ष से पत्ते गिरते हुए दिखाई दे रहे हैं। का लिख देंगे यहाँ पर, क से मैच कर देंगे। अम्बा आपणात आगच्छत, उसी के जस्ट ऊपर माँ बाजार से आ रही है। कूपात जलमानयति, और सबसे ऊपर कुएं से जल निकाल रहे हैं। और सह अध्यापकात पठति, यहाँ पे सेकंड नंबर पे एक बच्चा अध्यापक से पढ़ रहा है। और फिफ्थ नंबर पे जनका कार्यालयात आगच्छत, ये मिडिल में आपका तीसरे नंबर पर जो है ये पिता घर आ रहे हैं। कहाँ से आ रहे हैं? कार्यालय से, ऑफिस से। तो ये आपका मैच हो गया। अब आप नीचे आ जाइए फिफ्थ नंबर पे, यहाँ पे चार्ट में तृतीया विभक्ति, चतुर्थी विभक्ति, पंचमी विभक्ति के शब्द दिए गए हैं और इन शब्दों को हमें तीनों कॉलम में, तीनों स्तंभ में अलग करके लिखना है। तो देखिए हम आपको पहले भी हमने बताई है पहचान, जिसमें एन एन लगा है वो सब तृतीया हैं, और जिसमें आय आय लगा है वो सब चतुर्थी हैं, और जिसमें आत आत लगा हुआ है वो सब पंचमी है। तो उसी प्रकार से यहाँ अलग किया गया है। देखिए बालकेन, जनकेन, अध्यापकेन, रामेण, फलेन, ये तो तृतीया वाले स्तंभ में आ गया। बालकाय, जनकाय, अध्यापकाय, रामाय, फलाय, ये आपका चतुर्थी में आ गया। और बालकात, जनकात, अध्यापकात, रामात, फलात, ये आपका पंचमी में आ गया। तो इस प्रकार आपका ये एक्सरसाइज अभ्यास कंप्लीट हो गया। और पूरे पाठ को हिंदी और एक्सरसाइज को हमने इस वीडियो में दिया है बच्चों। अब आप इसको अच्छे से पढ़ाई करिए और समझिए, बार-बार वीडियो देख के समझिए, क्योंकि बच्चों अब आपका सेवेंथ ऑफ दिसंबर से सेकेंड यूटी होगा, ताकि आप अपने यूटी में यूनिट टेस्ट में अच्छे से आंसर कर सकें और अच्छा मार्क पा सकें। All the best, take care.